अधे यूट्यूब इस उम्हाइख चागी और इस वीडियो में बात करने वाले कि इनफोसी ने जोग कैसे लिजाए तो अगर इनफोसी आपको केमपस विजिट कर रही है तो इस वेल और तो यह दिक्कत नहीं आपको बट अगर आपके कैमपस में इनफोसी नहीं आ रही है और आप लोग चाहते हैं कि Infosys में जो मिल जाए तो उसके लिए आप जो क्या कर सकते हैं इस वीडियो में हम पूरी तरह से डिसक्स करने वाले हैं तो वहता है कि Infosys जो है Off-Campus Mode में हायर करती है कई तरीकों से और उनमें से एक है HackWithInfi सो इस वीडियो में हम जो है HackWithInfi के बारे में पूरी तरह से डिसक्स करेंगे कितने राउंड होते हैं प्रेपरेशन स्ट्रेटीजी क्या होनी चाहिए आपकी वह सारी चीज़ है इस वीडियो में डिसक्स करने मादें है करते हैं सबसे पहले बात कर लेते हैं कि एक नेशनवाइड कॉंटेस्ट है जो की इनफोजी कंडेक्ट हती है हर साल इसको और इसमें क्या होता है कि जो फाइनल ये इस्ट्टेंट है इधर फ्रॉम बी टेक और एम टेक और बैचलर उफ इंजिनिरिंग और मस्टर उफ इंजिनिरिंग देकन अप्लाइड बट दि इसमें है क्या होता है कि है कि में तीन राउंड होते हैं दो कोडिंग राउंड होता है जो की इनफोजी पुने कैमपस में होता है तो अगर आप लोग फर्स्ट और सेंड राउंड क्वालिफाइड करते हैं तो उसमें से टोप आइधिंग 110 और 100 सेलेक्ट होते हैं और उन से पहले हम बात करते हैं कि आप जो हमारी प्रीटिया वह इतनी होती यह मतलब हैं इससे तो अगर आप लोग लोग ने किस प्रोब्ल्म सवक्रेश की है है कर अर्थ है तो आप लोग पहली प्रोब्लम एज़ली सॉल्ब कर सकते हैं बट जो 2nd और 3rd problem होगी उसके लिए आपको अगर थोड़ा एक्सपोजर है competitive programming का और आपको पता है tree और जो है जो data structure होते है graph बागेरा और आपने जो है dynamic programming की हुई है तो आप लोग 2nd and 3rd problem easily implement कर सकते हैं तो जो difficulty level तो simple हो गया medium to hard होगा बट मेरे case में क्या होगा था कि मैंने फस्ट प्रोब्लम तो easily solve हो गया थी बट जब मैं second problem कर रहा था तो वो 3 प्रोब्लम थी अब उप में मेरे I think 12 test case pass हो गये 12 और 13 test case pass हो गये ते आप 15 बट मेरा second round first round sorry qualify हो गया था तो अगर आप लोग one and half or two problem solve कर लेते हैं तो आपके pretty much chance है कि आप लोग second round के ले qualify कर जाएं तो आप बात कर लेते हैं second round की तो second round भी similar होता है first round की तरह 3 coding questions तीन आर कर time duration और same platform platform की बात की है तो platform की बात कर लेते हैं आप बीच में जो platform है तो last to last year means in 2019 जब मैंने दिया था तो उस ताइम इनों है कर रेंग प्रेट्फों यूज किया था बट अभी 2020 में जो है क्विद इन फिवा था उसके कोडिंग राउंड के लिए है कर अर्थ प्लेट्फों को यूज किया सब्सक्राइब कर सकता है तो आप लोगों ने अगर प्रेक्टिस की है और आप लोग को आइडिया है कि इस प्रोल्म को कैसे सॉल्व करना है और कैसे अप्रोच करना है तो आप लोग को कोई प्रोल्म ज्यादा होनी नहीं चाहिए प्लेट्फों चेंज होने से तो आप लो इस बार एक change यह होगा कि जो यह round हो प्रोक्टर राउंड होगा प्रोक्टर राउंड क्या है तो प्रोक्टर राउंड यह है कि आप जो है जो आपका webcam है वो ओन रहेगा आपको monitor करने के लिए कि आप कुछ cheating वगरा तो नहीं कर रहे हैं और आप जो है कोई दूसरा तैब नह तो आप लोग पहले से ध्यान रखें इन सारी चीजों का और मैंने इसलिए बताया भी है क्योंकि बहुत लोग के साथ समस्य होती है और लोग जान नी देते कि प्रॉक्टर डेराउंड और वो इदर दर से करने कोशिस करते हैं तो वह प्रोब्लम मेंटिक हो सकता है आपके ल आप मेरे केस में क्या हुआ ता मैं वह भी बता दिता हूं मेरा प्रॉष्ण इजली हो गया था बैक ट्रेक प्रोब्लम थी वह थी हमारी डाइनेमिक प्रोग्रामिंग की और वह प्रोब्लम उससे नहीं होई ते बाद मतलब फिर देखा ट्यूटोरियल वगरा एडीटोरि तो अगर आप लोग अच्छा परफॉर्म करते हैं तो आप लोग को सकता है कि पावर प्रोग्रामर के लिए भी जो है प्रिप्लेस्मेंट इंटर्व्यू मिले और जिसका पैगेज 8 लाग है तो अगर आप लोग अच्छे प्रिपेर कर सकते हैं तो आप 5-8 लाग वाली जो अराम से मतलब मिल सकती है और अगर आप लोग को इंटर्व्यू के बारे में जाना है कि इंटर्व्यू के लिए कैसे प्रेपेर करें तो उसके लिए मेरी एक पूरी वीडियो मैं पहले से ही तैयार कर चुका हूं तो इसका लिंक भी डिस्क्रिप्सिन में डाल दूंगा आ है तो अगर अगर आपको यह गए कि हम की है तो लॉप कर सकते हैं और अपने दोस्तों को जूनियर्स को से अगर किसी को हैल्प जलो हो तो बागी तो वीडियो आती रहती है इस ते चैनल पर सी ही तो उट्पर एस प्रेटी मूच पर इस वीडियो थैंक्यू, वय्तित्यू झाल झाल झाल